Welcome back to our channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ नया synopsis, multipurpose grass cutting machine. तो एक ऐसी मशीन जो different type of agricultural activities में यूज़ होती है। आप इस मशीन का यूज़ करते हुए ज्वार, बाजरा, गेहूँ, धान और मक्का की भी किसी भी फसल को आप लोग जो है वो काट सकते हैं। प्रोजेक्ट थीम क्या रहने वाला है? Science and technology. में आप लोग क्या लिखेंगे? Different types of machines are used in agricultural activities. कृषि का कार्य करने के लिए अलग अलग तरह की मशीन्स यूज होती हैं। Farming activities are most efficient and faster thanks to machinisation. मशीनों के उपयोग से कृषि के कार्य बहुत सरल हो गए हैं, आसान हो गए हैं, तेज हो गए हैं। Human labour has reduced to minimum. Human labour जो भी है वो बहुत कम हो गई है जब हम लोग अलग अलग मशीन्स का कृषि में उपयोग करते हैं। We cut the different type of grass like we clean our lawn. हम अपने घर का लॉन साफ करते हैं, हम लोग ज्वार, बाजरा, मक्का, गेहूँ को साफ करते हैं। So doing all these activities manually is a difficult and time consuming job. तो अगर खेत में आपको घास काटना है, किसी भी तरह का मक्की, ज्वार, बाजरा काटना है, तो ये एक टाइम कंज्यूमिंग जॉब है। प्रॉब्लम क्या है कि घास काटना एक मुश्किल कार्य है, टाइम कंज्यूमिंग जॉब है, और इसका सोल्यूशन क्या है? आप लाए हैं एक मल्टी फार्मिंग ग्रास कटिंग। बेटा अब आप इसका लिखेंगे objective. We can save the time by using the multipurpose grass cutting machine. तो हम लोग अपना समय बचा सकते हैं अगर हम लोग मल्टीपर्पज़ ग्रास कटिंग मशीन का यूज़ करें। I have design different blade attachment. मैंने डिफरेंट टाइप्स के ब्लेड्स डिज़ाइन किए हैं और इन ब्लेड्स का फंक्शन है डिफरेंट टाइप ऑफ ग्रास को काटना। लॉन ग्रास के लिए अलग से ब्लेड है, मक्का काटने के लिए अलग से ब्लेड ब्लेड है, गेहूँ धान काटने के लिए अलग से ब्लेड है। तो अलग अलग ब्लेड आपने डिज़ाइन किए। Material used according to your model idea आप यहाँ लिख सकते हैं, कुछ मैंने भी सुजेस्ट किया है। Iron rods, iron sheets, tyres, hooks, handle, different type of blades for cutting the grass, motor, switch, wire. आगे आप लिखेंगे इसकी कंस्ट्रक्शन, आपने इसको बनाया कैसे। Take a four feet long strong metal pipe. तो एक बड़ी सी मेटल पाइप लेनी है आपने, स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। Use cell battery switch to make a rotating shaft. पहले आपने एक रोटेटिंग शाफ्ट बनानी है जिसमें आप डिफरेंट टाइप के जो कटिंग ब्लेड हैं उनको फिट कर सकें। आपकी रोटेटिंग शाफ्ट स्विच और बैटरी से चलनी चाहिए ताकि जब आप अलग अलग ब्लेड आगे फिक्स करें तो ब्लेड भी मूव करें और जो आपका घास है, जो लॉन का घास है, वो आसानी से कट हो जाए। तो यही है कि रोटेटिंग शाफ्ट के आगे आप अलग अलग ब्लेड अटैचमेंट का यूज़ करेंगे घास को काटने के लिए, स्विच सेल बैटरी का यूज़ करेंगे अपनी जो ये ग्रास कटिंग मशीन है इसको ऑटोमेटिक करने के लिए, ऑन और ऑफ करने के लिए। ग्रास कटिंग मशीन काम कैसे करेगी? Choose the type of grass you want to cut. Grass choose करें जो आप काटना चाहते हैं, गेहूँ, धान, मक्का, ज्वार, बाजरा। Now take the appropriate blade for cutting. अब आप एक अप्रोप्रिएट ब्लेड चूज़ करें, ग्रास कटर चूज़ करें जिसका उपयोग आप काटने के लिए करना चाहते हैं घास को। Fix it in the front of the road. जहां आपने रोटेटिंग शाफ्ट बनाई है वहां पर इस ब्लेड को फिक्स कर दें। Now switch on the motor, motor को चला दें। अब ब्लेड रोटेट करना स्टार्ट हो जाएगा और आप लोग जो है वो घास आसानी से काट सकते हैं। कॉस्ट इफेक्टिवनेस, ये यानी कि इसको बनाने के लिए आपका कितना खर्चा हुआ, कहीं इतनी महंगी तो नहीं कि लोग इसका खरीद ही ना पाएँ इसको और इसको जो है वो फिर यूज़ की ही नहीं रही जब इसको लोग खरीद ना पाएंगे तो। तो it can be made with locally available material, market में जो अवेलेबल मटीरियल है उससे बनाई जा सकती है। It is easily affordable by the farmer for doing the different grass cutting activities. Farmer इसका उपयोग कर सकती हैं अलग अलग grass cutting activities को करने के लिए। बेटा अगर आप किसी और model idea के ऊपर synopsis चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर बताएं। आप नए model idea चाहते हैं वो भी बताएं। आप लोगों ने चैनल को बहुत सपोर्ट किया, इस बात के लिए आप लोगों का बहुत बहुत thank you. अब बेटा आपने यूजेस लिखने हैं। It is use for different types of grass around us. तो हमारे पास जितनी भी अलग अलग ग्रास है हमारे आसपास उसको काटने के लिए यूज़ होता है। It is helpful tool in doing the agricultural activities in a faster way. Agriculture में स्पेशली जो grass cutting activities है उनको ये बहुत तेज़ी से कर सकता है। It will save the time, ये टाइम और लेबर दोनों बचाएगा। अब इस model idea को बनाने का कंक्लूजन क्या है? Doing the agricultural work faster is the demand of time. आज समय की डिमांड है कि हम डिफरेंट एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ को फास्ट वे में करें। Multipurpose grass cutting machine भी save the time and labour both. आपकी जो मल्टीपर्पज़ grass cutting machine है ये आपका टाइम भी बचाएगी और ये लेबर को भी बचाएगी, यानी कि कम मजदूर लगेंगे, आपका जो पैसा है उसको भी बचाएगी एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में। It can be use in hilly as well as in plain area. Hilly areas में भी यूज़ हो सकती है, प्लेन एरिया में भी यूज़ हो सकती है। आप कौन से model idea के ऊपर synopsis चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर बताएं। Show support, like, share, subscribe to our channel. Thanks for watching.